Air purifying plants की लिस्ट में snake plant का नाम भी आता है। इन पौधों को लगाना बहुत ही आसान होता है। एक बार जब आप इनके पौधे लगा लेते हैं तो अपने आप ही ये पौधे मल्टीप्लाई होते रहते हैं। इनके एक पौधे से बहुत सारे पौधे बनते जाते हैं। मैंने इन पौधों को नीचे ज़मीन में भी लगा रखा है। ज़मीन में भी इनकी अच्छी ग्रोथ हो जाती है और गमले में लगाते हैं तो भी इनकी अच्छी ग्रोथ हो जाती है। इन पौधों की अधिक केयर भी नहीं करनी पड़ती। इंडोर, आउटडोर कहीं भी आप इन पौधों को लगा लीजिए, हर जगह ये बहुत ही अच्छी ग्रोथ कर लेते हैं। Snake plants की बहुत सारी वैरायटीज आती हैं। मैंने इनकी तीन वैरायटी लगा रखी हैं। ये देखिए, एक तो ये वैरायटी है जिसमें हरे पत्तों के किनारों पे येलो स्ट्रिप है। इनकी और वैरायटीज़ को मैंने नीचे ज़मीन में लगा रखा है। ज़मीन में लगाने पर इनकी बहुत ही अच्छी ग्रोथ हो गई है और बहुत सारे पौधे बन गए हैं। मैं आपको दिखाऊंगा। Air purifying plants होने के साथ साथ इन पौधों को आप कहीं भी डेकोरेटिव प्लांट के रूप में ग्रो कर सकते हैं। अब मैं आपको नीचे ज़मीन में लगे हुए पौधे दिखाता हूँ। इन पौधों में येलो स्ट्रिप नहीं है, ये एक डिफरेंट वैरायटी के पौधे हैं और इनकी भी अच्छी ग्रोथ हो गई है। अब सर्दी के मौसम में ये पौधे डोरमेंसी में रहते हैं, इनकी नई ग्रोथ नहीं होती है। मार्च अप्रैल में इन पौधों में दोबारा से नई ग्रोथ शुरू हो जाती है। जैसे ही गर्म मौसम आता है, इसके नए नए पत्ते निकलना शुरू हो जाते हैं और सेल्फ मल्टीप्लिकेशन इन पौधों का शुरू हो जाता है। इंडोर डेकोरेटिव प्लांट के रूप में इन पौधों को लगाया जाता है क्योंकि ये पौधे एयर को प्यूरिफाई करते हैं और इनके पत्ते भी कभी नहीं गिरते हैं। ये देखिए दोस्तों, मेरे गार्डन में कितने snake plant के पौधे तैयार हो गए हैं। मैं इन पौधों की कभी भी केयर नहीं करता हूं और ना ही मैंने कभी इनमें कोई खाद या फर्टिलाइज़र डाला है। देखिए ये पौधे कितने हेल्दी हैं। फिर भी यदि हम पौधों की अच्छी देखभाल करते हैं तो उनकी ग्रोथ अच्छी हो जाती है और उनके एक ही पौधे से कई पौधे जल्दी ही तैयार हो जाते हैं। आज मैं आपको snake plant के लिए कुछ ज़रूरी बातें बताऊंगा। सबसे ज़रूरी है इसकी वाटरिंग। इसकी वाटरिंग का विशेष ध्यान रखना पड़ता है। इन पौधों में बहुत ही कम पानी डालना होता है। पंद्रह से बीस दिन के अंतराल पर आप इन पौधों में पानी डालिए। इन पौधों को गर्मी पसंद होती है और जितना इन पौधों को सूखा रखा जाता है उतनी ही इनकी अच्छी ग्रोथ होती है। ये पौधे बहुत ही हार्डी होते हैं। आप इन पौधों को किसी भी प्रकार की मिट्टी में लगा सकते हैं। जहाँ भी इन पौधों को लगा लिया जाता है वहीं इनकी अच्छी ग्रोथ हो जाती है और इन पौधों को खाद या फर्टिलाइज़र की भी आवश्यकता नहीं पड़ती है और ना ही इन पौधों को अधिक सनलाइट की आवश्यकता होती है। वैसे आप इन पौधों को पूरे दिन भर की सनलाइट वाली लोकेशन में भी रख सकते हैं और छायादार लोकेशन में भी आप इनको रख सकते हैं। इन पौधों को लगाने के लिए विशेष गमलों की भी आवश्यकता नहीं होती है। कोई भी वेस्ट कंटेनर आपको मिलता है तो आप उसमें इस पौधे को लगा लीजिए। हर प्रकार के छोटे से छोटे साइज़ के कंटेनर में भी ये पौधा लग जाएगा।
इन पौधों को आप साल में कभी भी लगा सकते हैं। इनकी कटिंग भी आसानी से लग जाती है। एक ही पत्ते से बहुत सारे पौधे तैयार हो सकते हैं। इनकी छोटी छोटी कटिंग काट कर आप लगा दीजिए और हर एक पत्ते के टुकड़े से एक नया पौधा बन जाता है। इन पौधों की कटिंग का फेल होने का एक ही कारण होता है कि हम इसकी मिट्टी में अधिक पानी डाल देते हैं, जिसके कारण इसके पत्ते गल जाते हैं। इनके पत्तों से जब हम कटिंग लगाते हैं तो दो से तीन महीने में ये कटिंग तैयार होती हैं। आप भी इन indoordecorativeplants को अपने गार्डन में ज़रूर ऐड कीजिए। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.